Yes, welcome my dear students. Yes class, today we are going to start our chapter number 25 father's of science. यानी कि बहुत से ऐसे साइंस में आपके आविष्कार हुए हैं जिनके जनक कौन हैं, हम उनके बारे में डिस्कस करेंगे। But class before starting this chapter we have to start strange but true second. यहाँ पे हम आपको कुछ ऐसी स्ट्रेंज बातें बताई गई हैं जो कि फैक्ट है, रियल लाइफ में इस तरह की हुई हैं घटनाएँ, तो इसमें हम इस चैप्टर में, इस टॉपिक में हम इसी को कवर अप करेंगे। तो now class let us start strange but true second. हम लोगों ने फर्स्ट वाला ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है, सेकेंड कर रहे हैं, ठीक है। The Cooch Behar Palace in the West Bengal is a design entirely on the model of Buckingham Palace. The Corinthian column and the arched verandas are a delight to walk around on a vacation afternoon. यानी कि जो आपका ये बर्गिंगम पैलेस है और ये जो आपका कोच बिहार पैलेस है वेस्ट बंगाल में है, ये पूरी तरीके से बर्गिंगम बकिंघम पैलेस पे ही ये डिज़ाइन किया गया है और ये काफ़ी बड़ा एक तरह से बरांडा है। यहाँ पे बहुत सी प्रतियोगिताएँ हुआ करती थी, बहुत सारे लोग इसमें एक साथ एकत्रित हो सकते थे, ठीक है। Now the second one, the Hawa Mahal के बारे में कुछ दिया हुआ है। तो हम सब जानते हैं हवा महल कहाँ पे है, जयपुर में है। और उसको इस तरीके से किया गया था, बनाया गया था, डिज़ाइन किया गया था कि ये इतनी लंबी इमारत थी ये हवा महल कि यहाँ पे रानियाँ क्या करती थी, राजकुमारियाँ क्या करती थी, ये एक तरीके से रानी और राजकुमारियों के लिए बनाया गया था कि ताकि ये बाहर के नज़ारों को ये देख सके, चाहे मेला हो या बहुत से ऐसे आयोजन हुआ करते थे तो उनको वो आसानी से इससे बाज़ार वगैरह होते थे, कलरफुल बाज़ार्स लगते थे, फेयर्स लगते थे, तो वो इसी महल में बैठ कर के वो लोग बाहर का नज़ारा ले सकते थे। और इसको इस तरीके से कुछ डिज़ाइन किया गया था कि बाहर से कोई अंदर के लोगों को नहीं देख सकता था। और ये इतनी ज़्यादा यहाँ पे विंडो हुआ करती थी, लगभग हंड्रेड से हंड्रेड विंडोज़ हुआ करती थी, जिससे कंटिन्यूसली क्या होती थी, हवा आती रहती थी और बहुत ठंडे सुकून यहाँ पे मिलता था, ठीक है। ओके क्लास, दिया हुआ है the current fifty star American flag was a design by seventeen year old as a school project in nineteen fifty eight। यानी कि हम सब जानते हैं कि अमेरिका का ये जो फ्लैग है इसमें स्टार्स बने होते हैं, तो कितने स्टार्स होते हैं इसमें, फिफ्टी होते हैं। और ये एक स्कूल प्रोजेक्ट दिया गया था जिस पे बनाया गया था 1958 पे, तो फिर इसी तरीके से इसको डिज़ाइन किया गया। ओके, अब ये कोहिनूर हीरे के बारे में है। यहाँ पे the Kohinoor was a mined from the Golconda region of Andhra Pradesh during the Kakatiya डिनेस्टी रीजन ठीक है? कोहिनूर हम सब जानते हैं कहाँ खान से निकाला गया? गोलकोंडा के खान से इसको तराशा गया है। ये आंध्र प्रदेश में है गोलकोंडा। और ये काकतीय के टाइम पे ये इसको वो खनन किया गया था इसका। जब इसका पहली बार खनन हुआ था तो इसका वेट कितना था? 793 कैरेट का था। लेकिन इसको इतना ज़्यादा कई बार इसको कट किया गया, सेवरल टाइम इसे कट किया गया, तो नाउ इसका वेट अभी कितना हो गया? 105 कैरेट हो गया है, ठीक है। नाउ फिर आपके टंग के बारे में दिया हुआ है, तो टंग ट्विस्टर इसे क्या आपका क्या है? ये एक तरीके से सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट आपका टंग ट्विस्टर है, ठीक है। नाउ तो यहाँ पे दिया हुआ है टर्की। टर्की एक तरीके से आपका कह लीजिए बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है, यानी कि बहुत ज़्यादा यहाँ पे जैव विविधता देखने को मिलती है। यहाँ पे total ten thousand plants and eighty thousand animals की स्पेसीज यानी कि जातियाँ दी हुई हैं, ठीक है। तो नाउ यहाँ पे टोटल कितना क्या दिया हुआ है, यहाँ पे इसी तरीके से आपका दिया है कि कंट्रीज 475 एप्स दिया है और 5% ग्लोबल वैरायटीज़। यहाँ पे पूरी ग्लोबल का अगर हम देखें तो 5% आपकी डाइवर्सिटी कहाँ पे मिलती है, ये टर्की के इस के आपको मिलती है। यहाँ पे यहाँ पे ढेर सारे great place for flower flowers के बारे में भी है। यहाँ पे फ्लावर भी बहुत ज़्यादा यहाँ पे है, तो जो फ्लावर के शौकीन हैं वो यहाँ पे जा सकते हैं, इनको देख सकते हैं। नाउ तो आपका नेक्स्ट आपका दिया हुआ है मैकडोनल्ड के बारे में। आप जानते हैं कि अगर आप गोल्डन आर्च हैं तो आप रशिया ज़रूर आप जाइए। तो रशिया में ये आपका एक है सबसे लार्जेस्ट मैकडोनल्ड रेस्टोरेंट है पूरे वर्ल्ड में। इसमें कितना है, 700 सीट्स आपके यहाँ पे बैठने का अरेंजमेंट है, ठीक है। Now this ये आपका दिया है ancient Egyptian mummified not only people but animal as well, यानी कि जो एंशियंट इजिप्ट थे वो जानवरों आ, मतलब इंसानों को ही ममीकृत नहीं करते थे, यानी कि ममीज़ बनाए जाते थे जिनको कवर अप करके लॉन्ग टाइम के लिए रखा जाता था, जो मर जाते थे। तो इसी तरीके से इंसानों को भी करते थे, प्लस इन्होंने जानवरों को भी ममीकृत कर रखा था। ममीकृत में इन्होंने एक आपका क्रोकोडाइल लिया था, उसको इन्होंने क्या किया था, ममीकृत के रूप में रखा था, इसको सेव रखा था इसकी बॉडी को। वो कितना था, 15 फुट ये लंबा था एक ये क्रोकोडाइल, और जिसको हम क्या कहते हैं, मानव हृदय का भक्षक भी कहा जाता है इसे, ठीक है। तो ये क्रोकोडाइल आपका ममीकृत करके रखा गया है अभी भी, ठीक है। ना ए आर रहमान हम सब जानते हैं कि एक ग्रेट म्यूज़िक कंपोज़र है, सिंगर हैं, ठीक है। इनको कई बार ऑस्कर भी दिया जा चुका है। इनको जय हो फिल्म में जय हो सॉन्ग आप लोगों ने सुना होगा, गुलजार के साथ इनको ऑस्कर दिया गया था, स्लम डॉग मिलेनियर फिल्म के लिए दिया गया था। ओके क्लास, नाउ तो फिर नेक्स्ट आपका फैक्ट क्या दिया हुआ है, आप जानते हैं कि जो जा आपका है जापान है तो जापान में इस तरीके से घर बनाए जाते थे, फ्लोर्स बनाए जाते थे, मतलब अप डाउन करके कि ताकि आपको मालूम हो कि कहाँ पे आपको स्लीपर्स अपनी उतारनी है और कहाँ पे आपको पहननी है। तो इस तरीके से कुछ इसको बनाया गया था। एंट्रेंस, जो घर का एंट्रेंस होता था उधर इस तरीके से मतलब उसको डिज़ाइन करके बनाया गया था। Floor will usually will raised about six inches indicating you should take off your shoes, यानी कि जो मेन गेट हुआ करता था उसको सिक्स फीट ऊपर करते थे कि ताकि आपको मालूम हो कि यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना शूज़ या स्लीपर आपको निकालनी है। If the house is a tatami mat room, एक तरीके से मैट लगा होता था टटमी का, उस तरीके के रूम में फ्लोर्स में इस तरीके के बिछे हुए होते हैं, ठीक है। नाउ द नेक्स्ट आपका दिया है the Japanese government has selected former union law minister Ashwini Kumar for the grand cordon of the order of the rising sun, यानी कि आपको अश्विनी कुमार को किस नाम से सम्मानित किया गया था, grand cordon of the order of rising sun के नाम से इनको सम्मानित किया गया था। ये जापानीज गवर्नमेंट ने इनको किया था और इनको टॉप नेशनल अवार्ड आपको दिया गया था, ठीक है। नाउ द क्या है, if receiving a Nobel prize is the highest recognition for a scientist, being awarded twice by Swedish Academy of the Science is the extraordinary fact of which until now only four people can boast. यानी कि ये आप हम सब जानते हैं नोबेल प्राइज़ स्वीडिश एकेडमी ही देती है, तो ये ऐसा प्राइज़ है जिसको दो बारी दिया गया है। ऐसे चार लोग हैं जिनको कि ये ट्वाइस एक तरीके से इस तरीके से सम्मान से सम्मानित किया गया था नोबेल प्राइज़ से। तो उनके नाम कुछ इस तरीके से Frederick Sanger, Linus Pauling, John Bardeen and Marie Curie के नाम से, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ स्ट्रेंज बातें इसमें दी हुई है, बट ये फैक्ट है। अब हम आते हैं अपने चैप्टर पे, chapter number twenty five, father's of science, यानी कि साइंस के जनक। बहुत से ऐसे इन्वेंशंस हुए थे तो उनके जनक के बारे में लिखना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे दिया है फादर ऑफ आयुर्वेदा, तो आयुर्वेद हम सब जानते हैं, आयुर्वेद के फादर कौन है, उनके जनक कौन है, धन्वंतरी, उनको हम धन्वंतरी के नाम से जानते हैं। फिर दिया है फादर ऑफ सर्जरी, तो सर्जरी के जनक कौन है, सुश्रुता है, ठीक है, सुश्रुता के नाम से उन्हें जानते हैं। फिर नेक्स्ट आपका दिया है फादर ऑफ वेस्टर्न मेडिसिन, ये जो पश्चिम से जो मेडिसिन्स हैं, हमारी पाश्चात्य मेडिसिन है, दवाइयाँ हैं, उनके जनक कौन है, हिपोक्रेट्स हैं, तो हिपोक्रेट्स हैं, ठीक है। फिर फादर ऑफ नंबर्स, तो हम सब मैथ्स पढ़ते हैं तो हम सब जानते हैं कि नंबर्स के जनक कौन है, उनको हम पाइथागोरस के नाम से जानते हैं, ठीक है। Now the father of geometry Euclid, Euclid के नाम से जानते हैं, ठीक है। Father of electricity Benjamin Franklin, father of computer Charles Babbage, father of internet Vint Cerf, father of email Ray Tomlinson, father of mobile phone Martin Cooper. Okay class, I hope you all are clear. Thank you for today class.